jai Hind sathiyon, बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे उन लोगों के बारे में जिन्होंने कभी एस I S join की थी, जो कभी एस I S के सदस्य हुआ करते थे, लेकिन किसी समस्या की वजह से या फिर किसी कारण की वजह से या यूँ मान ले कि मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर गलत फहमी की वजह से उन्होंने एस I S छोड़ दिया और अभी वो घर में बैठे हैं, बेरोजगार हैं या फिर इससे भी नीचे लेवल का काम कर रहे हैं। तो उन लोगों के लिए मैं इस वीडियो में कुछ ऐसे बातें बताने वाला हूं जो आपके जीवन का रामबाण साबित हो सकता है और फिर से आप अपने करियर की शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, ताकि जब भी मैं इस प्रकार का इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाऊंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा और आप वीडियो देख सकेंगे सबसे पहले। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ये जानने का प्रयास करते हैं कि यदि आपने एस I S छोड़ दिया है, आप एस I S से दूर चले गए हैं किसी भी कारण की वजह से, वैसे कारण मैं आपको बता देता हूँ किस कारण से वो लोग छोड़ते हैं। होता क्या है कि किसी को घर में कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है कि तीन महीना चार महीना उससे ज़्यादा का समय रहना पड़ता है, जिसके कारण उसका कार्ड ब्लॉक हो जाता है और वो उसका कार्ड बंद होने की वजह से उसको ड्यूटी कहीं नहीं मिल पाता है, ठीक है। और दूसरी बात कि लोग किसी के बहकावे में आके, गलत फहमी में आके वो एस I S छोड़ देते हैं। तो वो कारण अलग अलग है सबके, ठीक है, लेकिन मैं कारण पे आज ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा। हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, आपका कार्ड बंद हो गया है लेकिन आप फिर से एस I S join करना चाहते हैं तो इसमें कोई भी भारी दिक्कत वाली बात नहीं है, आप एस I S फिर से ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आपका कार्ड बंद हो गया है तो वो चालू भी होता है। तरीका क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए, तीन महीना या उससे ज़्यादा का समय यदि आप घर में बिताते हैं या तीन महीना या उससे ज़्यादा का समय आप ड्यूटी छोड़ देते हैं तो आपका कार्ड ब्लॉक हो जाता है, आपका जो आईडी है वो बंद हो जाता है। लेकिन इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, आपका आईडी फिर से चालू हो सकता है, आपका कार्ड फिर से चालू हो सकता है और आपको फिर से ड्यूटी मिल सकती है। आपको करना क्या है, आप जहां पे लास्ट ड्यूटी किए थे उस ब्रांच ऑफिस में जाके संपर्क करना है, उनसे बातचीत करना है। आपको एक एप्लीकेशन देना पड़ता है कि आपने किस कारण से तीन महीना या उससे ज़्यादा का समय घर में बिताया। उसके बाद फिर आपका कार्ड चालू हो जाएगा और आप फिर से एस I S join कर सकते हैं, फिर से आपको ड्यूटी मिल जाएगी। और दूसरी बात, ये जो कार्ड चालू होने का प्रोसेस है, आपके कार्ड बंद होने के एक साल के अंदर ही ये कार्ड आपका चालू होगा। मतलब कि यदि आपका ड्यूटी छोड़े हुए एक साल पूरा नहीं हुआ है, एक साल का अंदर ही समय चल रहा है, तो आपका कार्ड चालू हो जाएगा। ब्रांच ऑफिस से सिर्फ संपर्क करना है, बातचीत करना है और आपका कार्ड चालू हो जाएगा। और दूसरी बात, जिन लोगों का कार्ड बंद हुए एक साल या उससे ज़्यादा का समय हो गया है, वो लोग कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, एक साल से ज़्यादा का समय होने पर बंद हुआ कार्ड चालू नहीं होता है, उनको क्या करना है, रीज्वाइन करना पड़ता है। आप फिर से कोई ट्रेनिंग सेंटर में जाके रीज्वाइन कर सकते हैं या फिर उसी ब्रांच ऑफिस से या फिर किसी भी अन्य ब्रांच ऑफिस से रीज्वाइन कर सकते हैं और आप फिर से एस I S में आके ड्यूटी कर सकते हैं और अपने करियर को ऊंचाई दे सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप सबको ये समझ में आया होगा कि जब कार्ड ब्लॉक हो जाता है, बंद हो जाता है, चालू कराने का क्या प्रोसेस होता है। उम्मीद करता हूं आप सबको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए jai Hind.